ढौर्ट स्पाहएप आए आप ंवन की अलडोफ यूं बनदोफ दिसकूर्स अब्वाओट बायोमेडिकल वेस्ट आज का अपनों टॉपिक क्या है है यह वायोमेडिकल हिस्ट बात करते हैं बायो-ेडिकल वेस्ट होता क्या है और इसका management कैसे किया जाएगा intact कुरों इसके symbols कौन से कौन से यानि और अपने को कहिंके मिलता है तो अपने उसके कौन से कौन से इसे symbol हैं जिन से अपने उसको पैचान सकते हैं कि यह बायो मेडिकल वेस्ट है तो डबलू हो ने जो है कुछ सेंबल दिये हैं बायो हजार्ट के जो अपने यह हैं बायो मेडिकल वेस्ट के सेंबल से नेक्स्ट अगर अपन बायो मेडिकल वेस्ट के बात करते हैं तो बायो मेडिकल वेस्ट में अपने को कौन-कौन से ऐसे से content है जिनको ध्यान में रखते हुए अपने को क्या है बाइमेडिकल वेष्ट जो है उसका management करना है तो सबसे पहला अपना topic आता है बाइमेडिकल वेष्ट में introduction की बाइमेडिकल वेष्ट होता से कौन से हैं और यह रूल बने कब थे आ कि बार लो पूइंट आता है चरों Karol B सी कंगर किन में उसको डिवाइट किया गया है और उसकी कौक्त करना प्लांट अप नήςल Σरन कि यानि कि जो बायमेडिकल वेस्ट जो है उसको मैनेज करने का प्लान क्या क्या प्लान करेंगे जिसके द्वारा अपने जो बायमेडिकल वेस्ट का जो सेग्रिकेशन किया है यह बायमेडिकल वेस्ट जो अपने को मिला है उसके लिए इसके बाद आता है segregation in color-coded bag यानि कि जो अपने कच्रा इकठा किया है उसको कौन से कौन से color के bag हैं जिनके अंदर अपने कौन को इकठा करना है नेक्स्ट पइंट अपनाता है personal safety तो यानि कि अगर अपन कोई भी health care person अगर biomedical वेस्ट टीम में है या फिर वो कहीं पे भी होस्पिटल में काम कर रहा है रिसर सेंटर में काम कर रहा है तो उसको खुद की safety के लिए कौन से कौन सी चीज़े हैं जिसे वो खुद सेफ रह सकता है कि इसके बाद आता है store कैसे करना है उसको यानि कि जो आपने यहां पे अपना point था सेग्रीकेशन इन कलर कोड़ेट बैक सेग्रीकेशन का मिंस है collection अपने किया है collection करने के बाद क्या करना होगा आपको उसको store करना होगा और store करने के बाद उसको transport करना हो यानिक जहां पे आपने स्टोर किया वहां से डिस्कार्ड करने के लिए जहां पर आप लेके जाते हूं उस चीज को अपन मोलते हैं ट्रांस्पोर्टेशन next point आता है अपना incineration and non-insulation incineration process इस process में क्या होता है कि जो अपने biomedical waste को अपने collect किया है उसको अपने को क्या करना है decompost करना है निंग उसको खतम करना है तो सबसे पहले अगर अपन बात करते हैं introduction introduction का means क्या है कि biomedical waste होता क्या है और जितना भी अपना फोस्पिटल में वहां से अपना कच्रा एककठा होता है उसके बाद अपना करते हैं डेफिनेशन की तो डावी अचनुन ने जो डेफिनेशन दी यह उसके बाद बात करते हैं थे उधित करने के लिए गौफ इंडिया ने और डीघ्र ने कब कौन सवारूमेडिकरी कि किया था दोरान अपन क्या है अपने रूल को चल गइन इसके बाद आता है प्लान के अपने को डालना है यह अपने को वेस्ट मनेजमेंट अपना प्लान इसके बाद आता है अपना segregation in color coded बैग यानि कि अपने पास जो चार कलर के बैग जो हैं उनके अंदर अपने को कौन से कौन से टाइब के जो क्या करना है उन बैग के अंदर अपने को डालना है उसके बाद अपना पॉइंट आता है संब्सक्राइब कि जो वरक कर रहे हैं कि जो हैlt य फ्रसार केर पसन चो को सब्सक्राइब के लिए कि कहीं उसको वेस्ट से कोई और यह इस के लिए लिए उसके लिए जो आपने सेप्टी लिए जोगी चीजे काम में स्टोर करते हैं इसे जहां पर इजीली अपने बास कि jointस् dennis छो चौह के तो बनाता है, ट्रांपोटेशन ब्राक्यदेट में क्या होता है, जो भी ब्राइचन की क्या तिया है, इसके стil अपने के क्या करना हैं पर यस ने के अब बसक्षण का डिस का पर लगोजर कला इसके अच्च्ए अदर जो हो ब्राम्टेकटने को ब्रॉक्त does उसको अपने को क्या करना है उसको खतम करना है वो कौन सी process के द्वारा होगा दो process है इन दोनों process में कौन सी process के द्वारा करते हैं यह अपनी content है अब अपन अपनेक्स पॉइंट अपना है इंट्रोडेक्शन इंट्रोडेक्शन ने अपन देखते हैं जो मेडिकल जो केर है वो क्या है वाइटल पार्ट है किसका अपनी लाइफ का और एक हैल्थ सिस्टम का यह जो अपनी मेडिकल केर है वो क्या है एक वाइटल है वाइटल पार्ट है किसका अपनी हैल्थ का अपनी लाइफ का कि बायमेडिकल वेस्ट जो है वो अपने क्या है कि ऑल ओवर वर्ड का क्या है इस्जू है है सिस्ट эконом के SAS कि जुड कुछ है joint अपने को है अपने को है यांपने को है कमवयर्मेंट वो सभी को क्या है बाइंमेडिकलby डिकल वेंन ख़र वह उन्वाम होच security में होखने काम में तो क्या है अपने को प्रॉब्ल मोड़ी नहीं सब्सक्राइब सल्सक्राइब तो ऐदा इंवर्मेंट पर एफप्ट आए गा इंवर्मेंट पर एफप्ट आएगा तो और ऊंप परशन की हैल्टि लाइफ पर उसका इफ़्ेक्ट आएगा अ यह जो इस्धू है जो हम से इंडी नोगा किसी स्मिफ्ट का इस्टु और नहीं है स्ट्डूंब बीधिट मेशिमेंट में काम में लेने पोस्ट एफटिव एंट सेफ का मतलब क्या है अपने खुद भी सेफ रहेंगे और उसको काम करने कि अंदर क्या है अपने पैसे भी कम से कम ल Skillshare के क्या करना है मेनेज करना है अपने क्या चाहिं पड़ैक्स वैटल मेडिकल केर क्या है एक वाइटल पार्ट है किसकी हुमन बोड़ी की और अपनी हेल्थ की यह क्या है एक वाइटल पार्ट है नहीं कि मैन जो है वह क्या है अपनी मेडिकल केर है जो इस्यू है वह किसमें है अपने ओल ओवर वर्ड में क्या है इसका इस्यू है क्यों है इसका हो रहा है तो community effect होगी community effect होगी तो क्या होगा एक जो healthy person है वो effective होगा अगर अगर अपन अधर्वाइज लेते हैं तो अगर अपन hospital में काम कर रहे हैं अगर वहाँ पर अगर अपने बायो मेडिकल waste management को proper way में नहीं किया वहाँ पर जो healthcare worker जो हैं अगर वह affected हो गया तो वो क्या करेगा अपनी all the करेगा तो एक कम्यूटी दूसरी कम्यूटी को क्या तो क्या हो जाएगा चैन बनने के बाद यह अपने फूरे इन्वार्मेंट को करेगी अublika.line कर squash नहीं को धbre हम अपने खर्चाना चाहिए इन चीजों का अपने को क्या है बायो मेडिकल वेस्ट मेनेजमेंट में द्यान रखना है इसके बाद अपने आता है पॉइंट वाट इस बायो मेडिकल वेस्ट बायो मेडिकल वेस्ट है क्या इसका मिन्स क्या है कि जो अपना वेस्ट जो है कहां से जनरेट हो रहा है मैंने पहले अपने बात कि थी कि कहीं से भी रिशर्च चेंटर हो लैब हो होस्पिटल हो जहां से क्या है है हेहां निकल रहा है वही क्या है अपना वेस्ट कर रहा है और अपन कोई रिशर्च कर होता है है कि अपना है अब। ऑबिक। पीड़ या निकि की ऑपका होस्पिड़ व्यू वही है और आपका होस्पिडल वेस्ट प्लेक्टिंग इनफेक्शिस और पोटेंचियल इनफेक्शिस मैट्रियल यानिकि वह भी सकता है और नहीं भी हो बट जो वह स्पिटल से वेस्ट मेंटेडियल निकल रहा हुआ से उसके साथ कोई ना कोई माईक्रो औरगनिजम जरूर आ रहा रहा है वही क्या है अपना बायो मेडिकल वेस्ट होता है मेच्ट पंट हम एपना है इविड़न ने Way Most около सबस्राइं दॉए विडि जंटरेचिंड से यारीशी अपना उप्ना मेडिकल और लेवुडियों से जो भी बाक सिर्ट निकल रहाई वही क्या है अपना आको प्रमय क्यों सब्सक्राइब इस परता है बाडय-मेडिकल वेस्ट वह क्या है solid थो सकता और लिक्विट वो सकता है वो दोनों फोंगी अदम किया अपना बाडय浏क होसकता है क्योंकि प्लैड जो है वह किस फोऊमने होता है फिरम में होता है तर βागरेर जो है वो किसमें है अपने में अपने अपनाता है नीड और बायोमेडिकल विस्ट मैनेजमेंट अपने को बायो मेडिकल वेडिकल मैनेज मेंट का अगर बने मैनें नहीं होगा तो क्या होगा मैन को सिंगल परसन ते उसलियों Nine तो क्या वह सबकुत करब आप चोह उसको पैंक दिया को क्या कंड करेगा करेगा ठीक है वो करेगा तो वह सुझे जोगी ओडिजी इंडायरेक्ट वय में अपने पास पहुचेगी अपने को क्या है का मेस्ट में अध्रotheist का मैनेजचमेंट करना जरूरी है यह लुटा वैर्मेंट उपने जा एक इसके पडा ना आता है मेनेजमेंट इसमेंट को प्रोपर नहीं करेंगे तो कहां कहां पर इंवार्मेंट में तो अपना प्रोपर वे में प्रोपर ऑक्षिजन ले ले पाएंगे जो अपन वाटर है जो पानी अपन पीते हैं उसके अंदर भी क्या रहेगा कोई ना कोई कंटेंट जाएगा वहां से अपने अंदर डिजीज होने की कंडिशन रहेगी जो मिट्टी है उसमें अगर कुछ आ गया तो अपन क्या है अपने फशल कहां पर होती है वहीं पर होती सब्सक्राइब इंडिर्ट वे में में कही अपनी बॉड़ी के अंदर आएगी अगर अपनी बॉड़ी के अंदर वह चीज आएगी तो क्या होगा अपने कोई डिजीज होने के चांसे हो जाएंगे नेक्स मन्ट आता है इंप्ले इंपोर्टेट रोल इन डिस्पोजर और डिस्कार्ड ड्रग यानि कि वह मेडिसिन जो क्या हुआ अपने डिस्कार्ड कर दी क्यों कर दी क्यों कि मेडिसिन क्या करती है अगर कोई मेडिशन एक्सपार डेट एक्सपार ही होगी उसकी तो उसके बाद अपने क्या करना पड़ेगा अगर डिस्कार्ड नहीं करेंगे तो वह अपने टॉक्सिस इफेक्ट प्रोडूज करेंगे किसी भी एनिमल ने इनिबिट कर लिए उसको या किसी परसन ने उसको कर लिए तो उसके क्या होगा उसके हामफूल इफेक्ट जो है वह उसकी बोडी में प्रोडूज हो जाएंगे जिससे क्या है डिजी जोने की कंडिशन हो जाएगी नेक्स्ट अपनाता है बायमेडिकल वेस्ट मेनेजमेंट एंड हैंड्म रूलू以 Each government और इंडिया ने 1998 के अंदर क्या है एक रूल निकाल ठाहिं उसके अंदर क्या था बायमेडिकल को आपने को क्या करना है पन्यिकल नेकलना था है उसमें यह था कि जो भी आपके उस्पिल से जो भी कच्छा निकोता है उसको प्रोपर वे में इसकाड करोगे और यह लागू कब हुआ था 2000 के अंदर यह लागू हुआ था कि सुप्रेम कोर्ट ने इसको लागू करवाय था क्यों किया था इसको इसको इसलिए क्या था क्योंकि अगर यह प्रॉपर वे में नहीं करेंगे तो क्या होगा अपने जो इन्वार्मेंट और हुमन हेल्थ जो है उस पर क्या है इफेक्ट आएगा कि इसमें क्या था कि जहां से जन्रेट हो रहा है है जहां से आपका बायमेडिकल वेस्ट जो है वह जन्रेट हो रहा है वहीं से क्या है आपको इकठा करना है इसके बात क्या है इस रूल अप्लाइट तो ए पर्सनल परसंट हो जन्रेट कलेक्ट रिचीव स्टोर ट्रांसपोर ट्रेट इस्पोर्ट इस्पोर्ज और हैंडल बायमेडिकल वेस्ट इन एन्नी ओंग इंक्लुदिंग होस्पिटल नर्सिंग होम क्लीनिक इस्पेंसरी व प्लेट बैंक है यह कि सभी जगे यह रूल कहां पर लगवा है जो हैं से वहता है बायमेडिकल वेस्ट जो है क्या जनरेट रोता है जनरेट कहां पर होता है वहस्पिटल में होगा नर्सिंग यह सकते हैं इसाथ यहां मिलता है तो कोई आए तो वो क्या करता है कोई न, कोई डीजिस सात लेकर आता है तो वहां से जाते टेंपना कुछछ साल लेकर जाएगा क्यों कि यह पिछ के इंदर पैसेंट आते हैं कोईीज है तो उसके वहां पर जो आपने मैट्रियल कामें लिया जैसे आपने किसी भी पैसेंट के ड्रेसिंग की ट्रेसिंग आपने उसको यूई निया और और वो किसी दूसरे के टेच हो गया अपने को उसटाइम तक यह नहीं पता इश कर रहे हैं वह पने को यह पता होता कि इसमें कौनचीज है कौनचीजीज नई है इसलिए जहां पे भी सेंटर है होस्पीटल है mountain में क्लीनिकल जो क्लीनिक है dispensary है वहां से सब oftentimes क्लीए क्या है इन्हों थे वाथ को चाह, शारके सारों रूल जो है कि वरलो करने होगे। मुलबहना आता है healthcare डिया टोटल जो अपना हेंडेड़ परसेंट जो हेस्केर डोता है उसमें से 75ी-90 परसेंट क्या है?. नौन वेस्ट होता है और 10 से 25% जो है वो 10 to 25 क्यों फोकॉन सह अपना Inspectorि होता है इसके अंदर क्या है 45% है इस्टिमेट मनाया है 85 वह वह क्या है सुश्पिटल वेस्ट जो क्या है Wasam 10% क्या है इनफेक्सिए और 5% क्या है नोई इनफेक्सिए यह यह डबल हो का स्टेमेट है इसके बाद अपना पॉइंट आता है के टेगरी ओ बायमेडिकल वेष्ट जो है उसकी 10 केटिगरी में आपने बायमेडिकल वेष्ट को डिफाइन किया है सबसे पहले अपने हाथ है category first category first के अन्दर के आएगा human anatomical waist या निंदर हो इसकी है कोई भी Body Pois जो है वह कौई से तरे न आँएगा आएगा आपके category फ़स्ट के अंदर और उसका सेल है टिसू में चेल में और है जो भी है उसकी why बोड़ी का कोई भी है वह कौन से क्या में आता है अपना लिट में अनिमें आनाटमिकल वेस्ट यानिकि एनिमल की बोड़ी का कोई भी पार्ट जो है वह कौन सी केटेग्री में आएगा अपने के टेग्री सेकंड गेंदर आएगा कि अग्रट में अपनाता है के टेग्री थर्ड के अंदर क्या चीज आएगी माइक्रोबैलोजी और वेस्ट जो है वो किसमें आएगा केटेग्री थर्ड में यानि कि जो अपनी माइक्रोबाइलोजी लेब है उसमें से जो भी वेस्ट मेट्रियल निकलेगा वो कहां कौन सी केटेग्री में आएगा केटेग्री थर्ड में आएगा जो अपनी वेस्ट निकलेगा वो किसमें आएगा केटेग् पॉर के नदर जो भी सार्प वेस्ट जो है वो किसमें आएगा अपने के टेगरी फॉर्थ में आएगा दिखेट अपने को मेडिशन काम में दे रहे तो वह मेडिशन होती है जो लॉंग टाइम से पर काम में लेते हैं वह और एक मेडिशन वह जो जाने के बाद S बच गई होकुटी जाने के बाद आपना इंडे एगी तेंटेकरी 10 के इंदर क्या आएगा अपना यह क्या है अपनी 10 केटिग्री है डबलो अचुके अक्रोडिंग दस बागों में आपका जो मायोपेडिकल वेस्ट उसको डिफाइन किया गया है इसमें आप के इंदर अपना आएगा के इंदर आपका आएगा एनिमल वेस्ट फ्रड आपका आएगा मैक्रोबाजी आइख टेक्नलोज इस टेक्रीफ पौर्थ इंदर आएगा वेस्ट एंद्स स्थ पूर्टि प्लिप्ट्र आएगा आपकी मेदिसीन अंद स्ट्र थे मेंदेर अइगा है आपका श्यक्स के एस और केटेगरी 10 गिंदर आपका क्याएगा यह आपकी है बायो मेंडिकल विस्ट की केटेगरीज नेक्स्ट अपना है वेस्ट मैनेजमेंट प्लांक यहने कि जो आपका वेस्ट है उसको मैनेज अपन कैसे कैसे करेंगे सब्सक्राइब अपना पॉइंट है शोर्टिंग एंड्लिंग इंट्रेन स्टोरेज अब डिस्पोजर और फाइनल डिस्पोजर यह अपन नेक्स्ट ग्लास में इसके बारे में डिस्कुस करेंगे थैंक्यू